हेलो विवर्स, वेल्किम चुमाई यूट्यूब चैनल, वैक्सिंग करवाने से पहले आप कुछ बातों का विशेश रूप से ध्यान रखें ताकि आपको एक दम दर्द ना हो जब आप पहली बार वैक्सिंग कराएंगी तो आपको ज़्यादा दर्द होगा और आपको वैक्सिंग सब से डर्द लगने लगेगा जब बालों को आपकी स्किन से नोचा जाता है तो आपको दर्द होता है इस दर्द को कम करने के लिए आप कुछ उपायों को जरूर अपनाएं कौन से हैं वो उपाय चलिए जान लेते हैं सुबह कॉफी ना पिएं जिस दिन आपको वैक्सिंग करवानी हो उस दिन सुबह कॉफी ना पिएं इससे आपकी वैक्सिंग दर्द रहित बनेगी क्योंकि कॉफी में कैफीन मौजूद होता है जो इसके दोनों छोड़ों को उत्यजित करता है और वैक्सिंग में जब बाल खिषते हैं तो काफी दर्द होता है वैक्सिंग सैशन को सही रखने के लिए एक्सफोलेट कर लें इसे शरीर से डायट सैल्स निकल जाते हैं और वो बाल जो डायट स्किन सैल्स के अंदर रहते हैं वो भी निकल जाते हैं जब ये हो जाता है तब बालों का निकालना दर्द भरा नहीं होता गर्म स्नान वैक्सिंग कराने से पहले ठंडे नहीं बलकि गर्म पानी से नहाएं गर्म पानी से नहाने से आपके तोचा के रोम छिदर खोल जाएंगे और तोचा की उपरी परत कोमल हो जाएगी आप ज़ादा देर तक गरम पानी में रह सकते हैं ताकि सारे रोम छिदर खुल जाएं और वेक्छिंग कराने में सुविदा हो इसलिए ऐसा कहते हैं कि आपको वेक्छिंग करवाने से पहले नहाना चाहिए धीले कपड़े पहने वैक्सिंग के दोरान धीले कपड़े पहने ताकि वैक्सिंग में कोई परेशानी ना हो वैक्सिंग के बाद आपकी तोचा कुछ समय के लिए काफी सम्वेधन शिल रहती है आपको धीले कपड़े पहनने चाहिए क्योंकि टाइट कपड़ों से तोचा में खुजली या अन्य परिशानी हो सकती है नैचुरल फाइवर का इस्तमाल करें क्योंकि इससे आपकी तोचा में परिशानी नहीं होगी और पसीना भी नहीं आएगा अलोवेरा जेल जब आपकी वैक्सिंग हो जाए तो एक्सपर्ट से कहकर अलोवेरा जेल या फिर कोई ऐसा जेल लगवा लें ताकि तोचा पर लाल लिशान नहीं पड़ें अलोवेरा जेल लगाने से आपकी तोचा को अच्छा लगेगा और ये तोचा को हाइड़ेट भी करती है तो दोस्तों आज मैंने आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे टिप्स बताए हैं जिनने आपना कर आप वैक्सिंग के दर से छुटकारा पा सकती हैं गर आपको मेरे द बारा कुछ ऐसे ही इंपोर्टेंट टिप्स बहुं सकें थैंक्स पूर वाचिंग मैं वीडियो हैव अगूद दे